अस्सलामुअलैकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मेरी वीडियोस को जो है आप लोग समझते होंगे, उनको अच्छे से जो है पढ़ते होंगे और उससे जो है आप लोग काफ़ी कुछ सीख रहे होंगे। आज के लेक्चर के अंदर हम लोग करने वाले हैं Eid ul Fitr की जो है हमारा ग्रामर पोर्शन। ग्रामर पोर्शन के अंदर बच्चों सबसे पहले हमारा ये पोर्शन स्टार्ट हो रहा है पेज नंबर 18 से। पेज नंबर 18 के अंदर जो सबसे पहला कॉन्सेप्ट हमें दिया गया है वो है होमोग्राफ्स का। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरे साथ रहे और अपनी चीज़ों को, अपनी नोटबुक साथ रखें ताकि जो है उसके साथ आप चीज़ों को साथ साथ नोट डाउन करते जाएं। फर्स्ट कॉन्सेप्ट जो आ जाता है वो है हमारे पास होमोग्राफ्स। होमोग्राफ्स क्या होते हैं? होमोग्राफ्स बच्चों स्पेसिफिकली ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके स्पेलिंग्स और जिनके जिनके स्पेलिंग बेसिकली एक जैसे होते हैं, लेकिन उनके मीनिंग्स और उनके कभी मीनिंग्स मीनिंग्स तो डिफरेंट होते ही होते हैं, लेकिन साउंड कभी कभी तो सेम होती है, लेकिन कभी कभी जो है वो साउंड जो है वो डिफरेंट हो, हो जाती है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, सेम साउंड के साथ बियर बियर, दोनों वर्ड जो है उनको बियर ही बोला जाता है। एक का मतलब होता है भालू और एक का मतलब होता है बर्दाश्त करना। इसी तरह से ये दोनों के स्पेलिंग तो सेम है। होमोग्राफ के अंदर मेजर एक चीज सेम होती है कि उनके स्पेलिंग्स जो है वो सेम होती है, लेकिन कभी-कभी तो आवाज़ सेम होती है लेकिन कभी-कभी आवाज़ डिफरेंट होती है। जैसे कि आपकी यहाँ पर एक एग्जांपल भी दी हुई है, माइन्यूट मिनट और माइन्यूट, दोनों को बोलने का तरीका अलग है, स्पेलिंग बिल्कुल सेम है। मिनट का मतलब होता है एक लम्हा होता है, सेकंड होता है, ठीक है, मतलब सिक्सटी सेकंड्स का जो होता है हम लोग उसको क्या बोलते हैं, मिनट। और ये है माइन्यूट, आप इन दोनों में से कोई भी एक माइन्यूट कर सकते थे। माइन्यूट का मतलब होता है बहुत ही थोड़ा, बहुत ही छोटा, तो माइन्यूट क्या हो जाता है, बहुत छोटा। तो ये हो जाते हैं बच्चों हमारे होमोग्राफ्स। होमोग्राफ्स की यहाँ पर जो है वो कुछ एग्जाम्पल्स दी हुई है, जैसे हमारे पास तकरीबन फाइव वर्ड्स दिए हुए हैं जिसके हम लोगों ने जो है वो सेंटेंसेस बनाने हैं। पहला सेंटेंस आ जाता है हमारे पास बास, ठीक है, एक बास जो है वो मछली है, तो हम लोग कह सकते हैं I like to eat bass. और एक बास जो है वो ड्रम की साउंड आ जाती है, he is playing bass. ठीक है जी, इसके साथ हमारे पास सेकंड सेंटेंस आ जाता है मिनट और माइन्यूट। मिनट के लिए हम लोग लिख सकते हैं please give me a minute, ठीक है। और माइन्यूट के लिए हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं कि वो बहुत ही ज़्यादा छोटी आ, को कह सकते हैं, तो ये एक सेंटेंस बनाया जा सकता है, the kitchen on board is minute. Third sentence आ जाता है हमारे पास फर्म। एक फर्म का मतलब होता है इदारा, एजेंसी, और एक फर्म का मतलब होता है मजबूत, ठीक है, पक्का। तो हम लोग लिख सकते हैं मजबूत वाले में ही हैज फर्म टीथ, और सेकंड वाले फर्म के अंदर हम लोग लिख सकते हैं this firm pay good salary. ठीक है जी, तो ये आ जाते हैं हमारे तीन सेंटेंसेस, बाकी रह जाते हैं हमारे तकरीबन दो सेंटेंसेस, उनको हम लोग देखते हैं। और इसको साथ साथ जो बच्चों नोट डाउन करते जाओ ताकि आप लोगों के लिए बाद में मुश्किल ना हो। टीयर और टीयर, एक टीयर का मतलब आंसू होता है और एक टीयर का मतलब फाड़ देना होता है। तो he tears the pages of my book, और दूसरा है his eyes filled with tears. Next आ जाता है हमारे पास वॉच और वॉच। एक वॉच का मतलब देखना होता है और दूसरे वॉच का मतलब क्या होता है, घड़ी। She is watching TV. I bought a new watch. इसी के साथ बच्चों हमारा जो होमोफोन्स वाला टॉपिक है वो होता है ख़त्म। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ग्रामर का, जिसके अंदर हम लोगों ने मैस्कुलिन, फेमिनिन, कॉमन और न्यूटर जेंडर के बारे में जो है वो पढ़ना है। तो बच्चों मैस्कुलिन, फेमिनिन, कॉमन और न्यूटर जेंडर का मतलब क्या होता है बच्चों?
मैस्कुलिन वो होता है जो मेल को रिप्रेजेंट करता है, फेमिनिन वो होता है जो फीमेल जेंडर को रिप्रेजेंट करता है, और कॉमन जेंडर जो है वो ऐसी होती है जो मतलब जो हम लोग दोनों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, मेल के लिए भी वो वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं और फीमेल के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और न्यूटर जेंडर वो होता है जिसकी कोई जेंडर ही नहीं होती है, हम लोग उसको जो है वो आ, किसी भी मेल फीमेल या कॉमन के अंदर जो है वो हम लोग क्लासीफाई नहीं कर सकते। अब यहाँ पर जो है हमारे आ, कुछ एग्जाम्पल्स दी हुई है, हमने उनको मैस्कुलिन, फेमिनिन, कॉमन और न्यूटर जेंडर के अंदर जो है वो क्लासिफाई करना है। तो हमारे पास जो एग्जाम्पल्स है वो कौन कौन सी है? Cousin, lion, hen, castle, nurse, feather, waiter और लास्ट में है फार्मर। अब हमने इन सारे वर्ड्स को किसमें क्लासिफाई करना है? Masculine gender, feminine gender, common gender और न्यूटर जेंडर। ठीक है जी। अब इसके अंदर से हम लोगों ने आइडेंटिफाई करना है कि हमारे मैस्कुलिन कौन से हैं, फेमिनिन कौन से हैं, कॉमन कौन से हैं और न्यूटर जेंडर के जो है वो कौन से है। सबसे पहले आ जाता है हमारे पास कजन। तो कजन बच्चों हम लोग जो है वो फीमेल के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, मेल के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा कॉमन जेंडर के अंदर। उसके बाद लाइन आ जाता है, तो लाइन हमें पता है कि हम लोग मैस्कुलिन जेंडर के लिए इस्तेमाल करते हैं, हेन जो है वो हम लोग फेमिनिन जेंडर के लिए इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट वर्ड आ जाता है कैसल। तो कैसल जो है वो महल जो है वो उसका कोई जेंडर नहीं होता, इसलिए हम लोग उसको न्यूटर में रखेंगे। नर्स, तो नर्स हम लोग फेमिनिन के लिए इस्तेमाल करते हैं। फेदर न्यूटर के लिए आ जाता है।
वेटर जो है वो कॉमन के लिए आ जाता है। नेक्स्ट आ जाता है फार्मर, तो ये हमारे पास मैस्कुलिन जेंडर आ जाता है। ये आ गया है बच्चों हम लोगों के मैस्कुलिन, फेमिनिन, कॉमन और न्यूट्रल जेंडर। नेक्स्ट जो है हम लोग करने वाले हैं, हमारा ये वाला टॉपिक हो गया है कंप्लीट। नेक्स्ट जो है वो हम लोग करने वाले हैं subjective, objective and possessive pronouns का टॉपिक। तो सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव, पोजेसिव प्रोनाउंस क्या-क्या चीजें होती है, हमने इनको देखना है। ओके जी, तो सब्जेक्टिव प्रोनाउंस, ऑब्जेक्टिव प्रोनाउंस और पोजेसिव प्रोनाउंस क्या होते हैं? सब्जेक्टिव प्रोनाउंस बच्चे हम लोग ऐसे प्रोनाउंस होते हैं जो कि आपको पता है, अ, पहले प्रोनाउंस को देख लेते हैं। Wait for a second. Pronouns क्या होते हैं? Word used instead of noun. Noun की जगह पर जो इस्तेमाल होता है उसको हम लोग प्रोनाउन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर Ali is a good boy, he always speaks truth. तो अब इसके अंदर अली क्या था हमारे पास? नाउन, और जो ही हमने इस्तेमाल किया है वो है प्रोनाउन। क्यों? क्योंकि वो जो है वो नाउन की जगह पर इस्तेमाल हुआ है, इसलिए ये क्या हो गया? प्रोनाउन हो गया। अब प्रोनाउन की जो है वो आगे टाइप्स आ जाती है, सब्जेक्टिव प्रोनाउन, ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन और पोजेसिव प्रोनाउंस। तो उसको हम लोग देखेंगे। सबसे पहले आ जाता है हमारे पास सब्जेक्टिव प्रोनाउन। तो सब्जेक्टिव प्रोनाउन जो है वो, अ, use as a subject of the verb होते हैं। ऑब्जेक्टिव प्रोनाउंस जो है वो ऑब्जेक्ट ऑफ the verbs की तरह इस्तेमाल होते हैं, और पोजेसिव प्रोनाउंस जो है वो किसी भी चीज़ का पोजेशन शो करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम लोगों ने लिखा है आई, ठीक है, ये एक, अ, पर्सनल प्रोनाउन है, और इसकी जगह जो है अगर इसका सब्जेक्टिव प्रोनाउन देखेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? आई, माय, मी। तो ये आई जो है ये हमारे पास आ जाता है सब्जेक्टिव प्रोनाउन। क्यों? क्योंकि ये जो है ये सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल हो रहा है, किसी भी क्वेश्चन के आ-, अ, के स्टार्ट में आएगा तो ये सब्जेक्टिव प्रोनाउन हो जाएगा। उसके बाद आ जाता है हमारे पास पोजेसिव प्रोनाउन। ये शो कर रहा है पोजेशन को, कि ये चीज़ मेरी है, हिज उसकी है, हर उसकी है, देयर उनकी है, इट्स उसकी है। तो ये जो है ये पोजेशन को शो कर रहा है, मालकियत को शो कर रहा है कि ये चीज़ उसकी है, मेरी है या हमारी है। तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, पॉजेसिव प्रोनाउन। उसके बाद ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन आ जाएगा, जो क्या है आपका लास्ट में जो आपके ऑब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल होगा। इसी तरह से आ जाता है अगर दे, देयर, देम, तो इसके अंदर देयर जो है वो पॉजेसिव प्रोनाउन होगा, दे जो है वो सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल हो रहा है और ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन में आपका क्या आ रहा है, देम। अब यहाँ पर हमें एक एक्सरसाइज दी गई, अ, का, अ, दिया गया है, एक टास्क कह सकते हैं आप कि use any three personal pronouns as subjective, objective and possessive pronouns and make them and make sentences with them. हमें तीन जो है वो इस्तेमाल करने हैं। तो जी हमारे पास आ जाते हैं तीन, अ, प्रोनाउंस। उसके अंदर हमारे पास हम लोग लिख लेंगे, फर्स्ट थ्री को ही हम लोग यूज़ करेंगे। फर्स्ट में हम लोग आई को लिख लेंगे। तो आई के क्या, अ, होते हैं, अ, हमारे पास, अ, अ, ये हमारे पास सब्जेक्टिव केस आ जाता है, ऑब्जेक्टिव और पॉजेसिव क्या आ जाता है, इसका ऑब्जेक्टिव आ जाता है हमारे पास मी और सब्जेक्टिव केस हमारे पास आ जाता है माइन, ठीक है, या माई, दोनों में से कोई भी जो है वो एक हम लोग इसका सब्जेक्टिव केस लिख सकते हैं। तो आई का सेंटेंस क्या आ सकता है, I like mangoes. मी का आ सकता है she gave me a book. Mine या माई दोनों लिख सकते हैं, दिस इज माय बुक, या हम लोग लिख सकते हैं दिस बुक इज माइन। दोनों जो है वो हमारे पॉजेसिव केस को शो कर रहे हैं, माई या माइन, तो दोनों ही करेक्ट है। आप माई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और माइन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हमारे पास पहला जो एक, अ, है वो कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट है हमारे पास वी, आवर एंड अस, तो उसको हम लोग करेंगे वी, आवर और अस। तो वी का सेंटेंस हम लोग बना सकते हैं we were playing ludo, our We are looking for our brother, या आप इसको we are waiting for our brother, we are looking for our brother, इस तरह से भी इसको करके सेंटेंस को कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास अस, तो अस को हम लोग करेंगे you can
आएगा एलसीएम और ये हमारे पास आंसर आएगा
also join us. तो ये हमारे पास जो है फर्स्ट फर्स्ट पोर्शन कंप्लीट हो गया आई के साथ, फिर हमारा जो है सब्जेक्ट पर्सनल प्रोनाउन जो है वी, उसके साथ भी जो है हमारा कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट जो है हम लोग करेंगे यू। यू का आ जाता है यू, योर, यू। तो यू के लिए हम लोग सेंटेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं,
और इसके फाइव जब आप करेंगे मल्टीप्लाई तभी हमारे पास आ जाएगा फाइव
you are very kind,
आपके पास आएगा बारह यहाँ पर टू हंड्रेड एंड अब आपने करना है कि नंबर आप जब ऊपर नंबर है
where is your book,
चेक करना है कि आपके पास आंसर क्या आता है। तो आप जब करेंगे नंबर को मल्टीप्लाई यहाँ पर।
I bought these books for you. अब यहाँ पर देखें ये वाला जो यू है ये स्टार्टिंग में आ रहा है और ये जो ऑब्जेक्टिव केस का ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन है जो यू है ये एंड पर आ रहा है। तो इन दोनों में डिफरेंस यही है कि यू जो ये फर्स्ट वाला यू है, अगर ये यू फर्स्ट सेंटेंस के स्टार्ट में आएगा तो ये आपका सब्जेक्टिव प्रोनाउन होगा, और अगर यही यू जो है ये आपके सेंटेंस के लास्ट में आएगा या सेंटर ऑफ में आएगा तो ये क्या होगा, आपका पोजेसिव ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन होगा। इसी के साथ बच्चों हमारी ये जो प्रोनाउंस की uh, है ये वाला टॉपिक जो है ये हमारा ख़त्म होता है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस। तो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस जो है वो हम लोग इंशाल्लाह हमारे नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे, और इसके साथ जो हमारा subject verb subject verb adjective का पोर्शन है उसको भी देखेंगे। आज के लिए इतना ही, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।